ये चीज बिल्कुल ठीक नहीं लगा। खेसारी लाल को कुत्ते से कंपेयर कर दिया। आप मैनेजर हैं, आपका दायरा एक रहना चाहिए। क्या आप लोग करते हैं यार, Bhojpuri को कहाँ लेके जाएंगे? आप लोग Bhojpuri को पूरा नीचे कर दिए हैं। pawan singh बोले कुछ भी स्टेज पर तो वो अच्छी बात हो जाती है, और khesari lal कर दिए तो khesari lal Bhojpuri को गर्त में लेके जा रहे हैं। Deepak singh जी, मैं आपको आपके हर प्रश्न का उत्तर देता हूँ बहुत ही अच्छे से।
नमस्कार, मेरा नाम daya shanker ojha है, आप देख रहे हैं टेक टू Bhojpuri। देखिए, मैं किसी की भी दलाली नहीं करता हूँ, गलत को गलत, सही को सही बोलता हूँ। इसलिए ना लोग मुझे उतना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ पे तो दलाली करने वालों को लोग सर पे बैठा के रखे हैं, क्योंकि लोगों को आदत हो गई है कि अपने भैया का खाली बड़ाई करो, सही को सही मत बोलो, गलत को गलत मत बोलो, नहीं तो हम नहीं देखेंगे तुमको। अगर सही को सही बोल दिए हम लोग तो फिर मूर्ख के कैटेगरी से बाहर निकल जाएंगे। हम लोग तो मूर्ख बन के ही रहना चाहते हैं, मूर्ख बन के। एक कहावत सुने थे ना आप लोग कि अंधेर नगरी चौपट राजा, टका सेर भाजी टका सेर खाजा। तो वही बात है।
Deepak singh, pawan singh ji के मैनेजर, इंटरव्यू देते हैं और कहते हैं, सबसे पहला उन्होंने कहा था कि जब तक लिमिट में बोल रहे हैं तब तक हम लोग चुप हैं, नहीं जिस दिन बर्दाश्त हुआ तो बर्बाद कर देंगे। इस टाइप से उन्होंने कुछ कहा है। तो Deepak singh जी लिमिट में khesari lal yadav हमेशा ही बोलते हैं, लेकिन pawan singh जो करते हैं, pawan singh जी ने कुछ ऐसा ही बोल देते हैं जिससे कि विवाद हो जाता है कि कैसे पॉसिबल हो सकता है akhilesh kashyap को आप लोग गाड़ी कैसे दे सकते हो, कमाए हो पाँच रुपया और दोगे पचास रुपया। देखिए, कमाने और नहीं कमाने से यहाँ बात नहीं होता है, कुछ दिल से दिल का भी रिश्ता होता है। अगर मेरा बेटा है, मेरा बेटा एक बिजनेस कर रहा है और मैं एक बिजनेस कर रहा हूँ, तो उसके ब-, मतलब मैं अगर कुछ गिफ्ट दूंगा तो ये सोच के नहीं दूंगा कि मेरे बेटे के बिजनेस से मुझे कितनी कमाई हुई है। वो मेरा बेटा है, एक रिलेशन है। आप मेरे दोस्त हैं, तो दोस्त को कोई गिफ्ट देता है, आईफोन देता है, तो दोस्त से कोई कमानी, कमाई का उ-, उम्मीद नहीं रखता है कि अरे भाई मेरे को कमा के देगा तब ना दे। khesari lal yadav Krishna है तो सुदामा हो गए हैं akhilesh kashyap। जी हाँ, तो आपको जवाब मिल गया होगा। तीसरा, आपने ये कहा था कि pawan singh जी देसीला गाय बोले, वो बस मजाक किए। तो pawan singh जी ऐसे बोलेंगे तो वो मजाक के रूप में आप क्यों ले ले रहे हैं? उसको मजाक मत लीजिए ना सर, मजाक आप कैसे ले सकते हैं? एक बड़ा सुपरस्टार अपने आप को देसीला सांड बोले और अपने सह कलाकार को बोले कि जर्सी ये देसी गाय है, मतलब ये क्या, ये क्या दर्शाता है? इससे Bhojpuri इंडस्ट्री कहाँ जाएगी? उनको तो लोग फॉलो करते हैं। आप कितना भी अच्छा रहे लेकिन आप जो स्टेज पे बोलेंगे तो लोग तो क्रिटिसाइज करेंगे ही। तो आपको खेसारी जी ने बोल दिया तो बुरा क्यों लगा? और नहीं तो अगर आप सच में मैनेजर वैसे हैं तो आप क्रिटिसाइज दोनों को कीजिए ना कि नहीं खेसारी जी भी गलत बोले और pawan singh जी को भी नहीं बोलना चाहिए था। लेकिन आपने ये नहीं बोला, आपने बोला कि pawan singh जी बस बोल दिए वो ऐसे मुडियल। अरे भाई मुडियल नहीं होता है ना। तो आप इसका मतलब दो तरीके से आप जज कर रहे हैं, अपने को अच्छा बता रहे हो, दूसरे को गलत बता रहे हो, ये चीज़ गलत है। चौथा, आपने आपसे पूछा गया कि pawan singh जी लाइव क्यों नहीं आते हैं, pawan singh जी ऐसा वैसा, तो आपने ये बोला कि pawan singh जी के पास क्या है दिखाने की ज़रूरत नहीं है, मेरे पास क्या है दिखाने की ज़रूरत नहीं है, मैं कितना सोना पहनता हूँ दिखाने की ज़रूरत नहीं है। तो सर दिखाने की ज़रूरत नहीं है तो अगला दिखा भी रहा है तो आपको थोड़ी टारगेट कर रहा है, आपका नाम थोड़ी ले रहा है, तो आपको बुरा क्यों लग रहा है? बुरा नहीं लगना चाहिए। हाँ, कहीं कहीं खेसारी जी का भी गलती है, खेसारी जी बहुत ज़्यादा बोल जाते हैं, नहीं बोलना चाहिए था खेसारी जी को, उतना बोलने का ज़रूरत नहीं है। आपका भी खेसारी जी मर्यादा है, आप भी एक अलग लेवल के स्टार हो, आप बोलोगे तो उससे सही सीख नहीं जाती है, तो इसीलिए आप चुप भी रहोगे तो उसमें लोगों को जवाब मिल जाता है। तो देखो यार, वो एक पब्लिक का डिमांड रहता है और उस टाइम वो कर लेते हैं, लेकिन अगर मुझसे पूछो कि क्या सही है दया भाई, तो मेरे हिसाब से सही नहीं है, नहीं करना चाहिए था खेसारी जी को। खेसारी जी का लेवल अब अलग हो गया है, सिर्फ Bhojpuri वाले नहीं देखते हैं, ऑल ओवर द वर्ल्ड लोग देखते हैं उनको, तो ये चीज़ नहीं करना चाहिए था, ये मेरा सजेशन है, क्योंकि मैं सच को सच, गलत को गलत, सही को सही बोलूंगा। मैं चमचा नहीं हूं, मैं दलाल नहीं हूं, दलाली करने नहीं आया हूं कि भैया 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 करता हूं कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा मैं क्या बोलना चाहता हूं कि मैं दलाल नहीं हूं, मैं रियलिटी जो रियल खबर है वही दिखाता हूं। लेकिन pawan singh का भी आप ऐसे साइड मत लीजिए, क्योंकि आपने एक तरफा बयान दिया है। आप मैनेजर हैं, आपको पे करते, इसका मतलब ये नहीं है। आपका काम ये भी होना चाहिए कि जब pawan singh गलत रास्ते पे चले तो आप उसमें सुधार करें, और उम्मीद है कि आप करेंगे। आप पढ़े लिखे हैं दीपक जी, आपको लाइक मुझे लाइक ऐसा लगता है कि आप पढ़े लिखे हैं और आप pawan singh के ज़िंदगी में काफ़ी सुधार कर सकते हैं। तो रिक्वेस्ट है कि आप सुधार कीजिए और अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट लाइए कि हमें आके बड़ाई करना पड़े आपका मजबूरन कि भैया क्या गाना लेके आए हैं। जाके देख लीजिएगा, जब सही लाते हैं तो हमेशा बोलने के लिए तैयार रहते हैं हम लोग। तब तक के लिए यही बोलूँगा, कमेंट करना pawan singh के फैंस क्या daya shanker ojha गलत बोला, और खेसारी जी के फैंस आप भी कमेंट करो कि मैंने जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया आपको कैसा लगा, कमेंट जरूर कीजिए।